नमबर एक छोटी लाइची पीस कर पाउडर बना ले इसे सहथ के साथ मिला कर रोजाना चाट ले नमबर दो अमरूत की चार पांच कोमल पतियों को पीस कर उसमें थोड़ा सा काला नमक मिला कर रोजाना खाने से जोडों के दर्द में काफी आरा मिलता है नमबर तीन तांबे के बर्तन में पानी और दो चम्मस है थरा धरिया बिगोदे सुवाह मसल कर छान कर पी ले से थारेट में सुदा राता है नमबर चाथ तुलसी की दस से बारा पत्यों को दिन में दो बार जबाने से तनाव दूर किया जा सकता है नमबर 5, हल्दी वाला दूर में रूई बिगो कर चहरे पर लगाने से तवच्छा साफ हो जाती है और इस पर निखार आता है नमबर 6, रोजाना हल्दी वाला दूर पीने से चहरे चमकने लगता है नमबर साथ, लीवर को बचाना चाते हैं तो फ्रेट वाली चेजे का सेवन ना करे नमबर आठ, दिल को हेल्टी रखना है तो जादा नमक का सेवन ना करे नमबर नौ, आपको रोजना तीन चार खजूर जरूर खानी चाहिए इससे आपको कमजोरी दूर हो जाती है और मेमोरी तेज होती है और बालों का जड़ना रोकती है नमबर दस, संत्रे के छिलकों को दूद में डाल कर हातों पर अगरने से दाग दब्बे खतम हो जाते है नमबर ग्यारा, रोटी में घी लगा कर खाने से जीन का वजन नहीं बढ़ता है उनका वजन तेजी से बढ़ता है और ताकत आती है नमबर बारा, नीम और बेर के पत्टे को पानी में उबाल कर उस पानी से सिर्थ दोने से बाल गिनना बंद हो जाते हैं और लंबे गने हो जाते हैं नमबर तेरा बर्गत का दूद चेहरे पर लगा कर 20 मिनट बार चेहरा धो लेने से चेहरे की जाया खतम हो जाती है नमबर चौदा दही जमाने से पहले दूद में एक तुकड़ा नारेल डाल दे दही दो तीन दिन तक ताजा रहता है नमबर पंदरा गुटनों में सरसो का तेल लगाने से गुटनों के दर्द में आरा मिलता है और सूजन कम होने लगती है नमबर सोला हिचकी आ रही है तो काली मिच और मिश्री साथी चबा इससे हिचकी आना बंद हो जाती है 16. मूँ में पानी भर कर नाने से कभी जुखाम नहीं होता है 18. नाने से पहले कान, नाक और अंगूटे नाभी नाखुनों पर सरसों का तेल लगाने से आँखों की रोसनी कभी खराब नहीं होती है 19. उल्टी गिंती करने से यादास तेज होती है 20. बच्चों को जंग फूड और मेदे की चीजे ना दे 21. यदि रात को नीन नहीं आ रही है तो पेरों के तलवों पर सरसों के तेल से मालिस करने से नीन अच्छी आती है 22. खाना खाने के बाद घरम पानी का इस्तिमाल करने से खाना जल्दी हजम हो जाता है 22. गुड खाने से दिमाग तेज होता है और पाचन सक्ति मजबूत होती है और खोन की कमी दूर हो जाती है 23. नमबर चोईस आलू का रस और सहत मिला कर चेहरे पर लगाने से तवचा का रंग साफ होता है 25. अगर घर में चिपकली या कीड़े मकोड़े आ जाए तो एक प्याच का आटकर कौने कौने में रग दे इसे वहाँ भाग जाते हैं 26. दल्या खाने से हड्या मजबूत होती है साथ इस वस्ता खराब नहीं होती है दल्या खाने से सहत अच्छी रहती है 27. नकली दूद की पैचान करने के लिए आदे कब दूद में तेजी से पानी मिला यदि इसमें जाग उठने लगे तो समझ ले दूद में मिलावट की गई है जो आपके लिए हानिकारक हो सकता है 28. रोज रात को सोने से पहले एक चम्मस सहत को एक गिलास पानी में मिलाकर पीने से कब जदूर हो जाता है 30. होट फटते हैं तो देशी गी को घरम करके एक चुटकी नमक मिलाकर लगाने से होट फटने की समस्या दूर हो जाएगी 30. दाल रोटी खाने से इनसान जल्दी बीमारियों का सिकार नहीं होता है आज की जानक्यारी के लिए बस इतना ही ता अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, से, सब्सक्राइब करना ना बूले और हमारी टिप्स को फॉलो कर एक सामानी जानकारी थी जो मैंने आप लोगों तक शेयर की है अपने टिप्स अपनी डॉक्टर की अनुसारी फॉलो करें तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही वीडियो के साथ तब तक के लिए टिक करें